Good morning all of you, MK SAHU Classes में आपका स्वागत है। आज हम कॉमर्स 2023 में जो पेपर हुआ है उसके एमसीक्यू लाए हैं, तो आप लोग इसको देखिए, लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। इसमें हम उन 20 क्वेश्चनों को हल करेंगे जो पेपर 2023 में पूछा गया है। 2023 पेपर का जो टाइमिंग होता है वो 3 घंटा 15 मिनट होता है फुल पेपर का, पूर्णांक 70 का होता है। 15 मिनट परीक्षार्थियों को पढ़ने के लिए समय दिया जाता है। प्रश्न संख्या 1 से 20 तक बहुविकल्पीय प्रकार के हैं, जो कि आपको एम आर शीट पे आंसर देना है, और बाकी जो क्वेश्चन है उनको आपको कॉपी पे लिखना है। 22 फरवरी से परीक्षाएँ शुरू हो रही हैं। उस दिन हिंदी भी है सुबह मीटिंग में, शाम मीटिंग में आपका कॉमर्स का पेपर है। तो इसमें आप लोग देखिए, वॉच करिए और अपने आप को आंकिए कि कितना हम तैयार हैं। पहला क्वेश्चन है, तलपट किसके लिए उपयोग किया जाता है? ए ऑप्शन है यह एक वित्तीय विवरण है, बी ऑप्शन यह आर्थिक चिट्ठे के शेषों को रिकॉर्ड करता है, सी ऑप्शन ये लेखांकन चक्र के लिए योगदान नहीं करता है, और डी ऑप्शन है ये खातों के शेष को रिकॉर्ड करता है। तो तलपट में जो है सभी खाता बही से जो खाते बनाए जाते हैं उन्हीं खातों के माध्यम से हम लोग खातों का शेष रिकॉर्ड करते हैं, इसलिए इसका जो ऑप्शन होगा वो होगा आपका डी, ये खातों के शेष को रिकॉर्ड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंग्लिश में भी दिया हुआ है, तो आप लोग इंग्लिश में भी वॉच कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, बकाया वेतन है। बकाया वेतन वास्तविक खाता है, नाम मात्र खाता है, या व्यक्तिगत खाता है, या इनमें से कोई नहीं। तो बकाया वेतन जो आउटस्टैंडिंग सैलरी होती है वह आपका पर्सनल अकाउंट के अंतर्गत आता है, यानी ऑप्शन आपका सी सही है, पर्सनल अकाउंट के अंतर्गत आता है। और रियल अकाउंट जो वस्तुओं से संबंधित होते हैं वो रियल अकाउंट के अंतर्गत आते हैं, जैसे मशीन खाता है ए, या आपका कह लीजिए खाली अगर वेतन दिया होता तो वो नॉमिनल में आ जाता, लेकिन अगर बकाया वेतन दिया हुआ है तो ये आपका पर्सनल अकाउंट के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3 बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना ए ऑप्शन 1955, बी है उन्नीस सौ उनचास, सी है 1935 और डी है 1964। तो इसका ऑप्शन सी सही है, 1935 में।
सेकंड क्वेश्चन, विनिमय विपत्र कौन लिखता है? विनिमय विपत्र को लिखने वाला कौन है? ये ऑप्शन है लेनदार, बी ऑप्शन है देनदार और सी ऑप्शन है लेखक और डी है इनमें से कोई नहीं। तो विनिमय विपत्र लेखक लिखता है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ड्रावर। एक ड्रावर होता है और एक ड्रावी होता है, एक बेचानकर्ता होता है। Question number five, question number five है, कौन सी मशीनें लिफाफों, रैपरों, समाचार पत्रों आदि पर पता छापती हैं? ए ऑप्शन है फैक्स मशीन, बी ऑप्शन है जोड़ने वाली मशीन, सी ऑप्शन है गणना करने वाली मशीन और डी ऑप्शन है एड्रेसिंग मशीन। तो इसका जो ऑप्शन है D addressing machine. Question number six, निम्नलिखित में से कौन सा बड़े पैमाने पर व्यापार का रूप नहीं है? तो विभागीय भंडार ये बड़े पैमाने पर होता है, बी ऑप्शन सुपर बाजार ये भी बड़े पैमाने पर होता है, सी है बहु विकल्पीय श्रृंखला भंडार ये भी बड़े पैमाने पर होता है और डी जो है प्रोविजनल स्टोर, प्रोविजनल स्टोर जो है ये छोटे स्तर पर होता है, इसलिए ऑप्शन हमारा डी सही है। क्वेश्चन नंबर सात, माल की आपूर्ति की दशा में बीजक निर्गमित करने की तिथि क्या होगी? माल को हटाने के समय या उसके पहले की किसी तिथि को, बी ऑप्शन है अग्रिम प्राप्त होने की तिथि, सी ऑप्शन है माल के प्रावधान की तिथि या डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका आंसर सी होगा, माल के प्रावधान की तिथि। क्वेश्चन नंबर आठ, समाशोधन गृह भारत में प्रसारित किए जाते हैं किसके द्वारा? ये ऑप्शन भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा, B State Bank of India द्वारा, सी कुछ राष्ट्रीयकृत बैंकों द्वारा और डी इनमें से सभी के द्वारा। तो इसमें आपका आंसर है ये भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक है ए ऑप्शन व्यापारिक बैंक, बी ऑप्शन समाशोधन गृह, सी ऑप्शन मुख्य बैंक और डी ऑप्शन देश का केंद्रीय बैंक। तो भारतीय रिजर्व बैंक देश का केंद्रीय बैंक है जिसकी स्थापना 1935 को हुई थी, यानी ऑप्शन आपका डी सही है। क्वेश्चन नंबर दस है, इंपीरियल बैंक का स्टेट बैंक में परिवर्तन का कारण था। ए ऑप्शन कृषि व्यवसाय के प्रति लापरवाही, बी ऑप्शन है अधिकारों का दुरुपयोग, सी ऑप्शन है शाखाएँ खोलने की गलत नीति और डी है इनमें से सभी। इसमें आपका आंसर डी सही होगा, इनमें से सभी, क्योंकि कृषि व्यवसाय के प्रति लापरवाही भी, अधिकारों का दुरुपयोग भी हो रहा था और शाखाएँ खोलने की गलत नीति भी थी, यानी ये तीनों चीजें थी, इसलिए ऑप्शन इसमें आपका डी सही है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, व्यापारिक बैंकों का कार्य है, व्यापारिक बैंक का कार्य है जमाएँ स्वीकार करना, ये कार्य है। ऋण प्रदान करना, ये भी है। एजेंसी के रूप में कार्य करना, ये तीसरा वाला भी सही है, अर्थात विकल्प आपका डी सही है, इनमें से सभी। बारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश देशी बैंकर की श्रेणी में आता है? सहकारी बैंक, महाजन, सी ऑप्शन भूमि विकास बैंक और डी है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। तो इसमें आपका आंसर होगा महाजन या साहूकार, ये जो होते हैं ये देशी बैंकर की श्रेणी में आते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, बैंक क्या है? बैंक एक व्यक्ति है, बैंक एक संस्था है, सी एक समिति है, डी इनमें से सभी। तो बैंक एक संस्था है, यानी ऑप्शन आपका बी सही है। तेरह नंबर क्वेश्चन, उपयोगिता सामान्यतया संबंधित है। उपयोगिता सामान्यतया संबंधित है, किससे संबंधित है? ए ऑप्शन संतुष्टि से, बी है आवश्यकता से, सी है उपयोगिता से, या डी है इनमें से कोई नहीं। <coughs> सॉरी, तो इसका ऑप्शन होगा आवश्यकता से। जब हमारी आवश्यकता होगी, उपयोगिता आवश्यकता से संबंधित है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम किस पर आधारित है? ए ऑप्शन मांग के नियम पर, बी ऑप्शन है प्रत्यय के नियम पर, सी ऑप्शन है पूर्ति के नियम पर, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें ऑप्शन होगा आपका डी, इनमें से कोई नहीं। सोलह नंबर क्वेश्चन है, हमें अपनी बचत को बैंक में रखना चाहिए क्योंकि, क्योंकि ऑप्शन ए है ये सुरक्षित है, बी है ब्याज प्राप्त होता है, सी है किसी भी समय निकाला जा सकता है, और डी है इनमें से सभी। तो इसमें आपका ऑप्शन होगा डी, इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बैंक ब्याज का भुगतान करता है ए जमाओं पर और बी ऋणों पर, यानी जब आप जमा करेंगे तो बैंक ब्याज का भुगतान करेगा, या बैंक ब्याज का भुगतान करता है जमाओं पर, ऋणों पर, ए और बी दोनों, तो आप या डी है इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन इसमें ये सही होगा जमाओं पर, बैंक ब्याज का भुगतान करता है जमाओं पर। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, सिक्के निर्गमित किए जाते हैं भारत सरकार द्वारा, बी ऑप्शन है नाबार्ड द्वारा, सी ऑप्शन है सार्वजनिक उपक्रम द्वारा और डी ऑप्शन है भारतीय स्टेट बैंक द्वारा। तो ये है भारत सरकार के द्वारा, भारत सरकार के वित्त सचिव द्वारा जो है सिक्के इश्यू किए जाते हैं। बाकी जो नोट दो, पाँच, दस, बीस, पचास, सौ, दो सौ और पाँच सौ के जो नोट हैं वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा इश्यू किया जाता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर के द्वारा।
उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, अंतिम खाता है एक, ए ऑप्शन खाता बही, बी ऑप्शन लेखा, सी ऑप्शन विवरण और डी ऑप्शन लेखा और विवरण दोनों। तो अंतिम खाता है एक विवरण, ये एक स्टेटमेंट होता है, इसलिए एक विवरण जो है आपका आंसर सी सही है। बीस नंबर क्वेश्चन है, प्रतिज्ञा पत्र में कितने पक्षकार होते हैं? तो प्रतिज्ञा पत्र में दो पक्षकार होते हैं। ऑप्शन ए दिया है एक, बी दो, सी तीन और डी चार। तो इसमें आपका आंसर है बी। ध्यान रखिएगा, प्रतिज्ञा पत्र में दो ऑप्शन होते हैं, नो सॉरी दो पक्षकार होते हैं, और जो विनिमय पत्र होता है उसमें तीन पक्षकार होते हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, इसलिए बीस क्वेश्चन हम लोगों ने आज डिस्कस किया। और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। देखिए ये पेपर आप लोगों के, और इसे वॉच जरूर करिएगा। दोस्तों में शेयर करिए, लाइक करिए एंड सब्सक्राइब करिए।